Hey guys, Samarth classes के ऑनलाइन यूट्यूब चैनल में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। लास्ट लेक्चर में हम arithmetic progression में बात कर रहे थे कुछ क्वेश्चन की, तो उसी क्वेश्चन की श्रृंखला को आगे बढ़ाते हैं और आज कुछ हम नए कंसेप्ट और क्वेश्चन देखते हैं। सबसे पहले मैं आपको थोड़ा सा एक कंसेप्ट बताता हूं, अच्छा कंसेप्ट है, देखना। arithmetic progression में हमने टीएन निकाला था, मतलब लास्ट टर्म निकाली थी, एनथ टर्म निकाली थी। तो फॉर एग्जांपल निकाली, मान लीजिए मैंने निकाली टू फोर सिक्स एट की लास्ट टर्म, अरे हाँ कि ना, ये मान लीजिए एन टर्म तक क्या है, एक arithmetic progression जारी है। मेरे को इसका निकालना है टीएन, तो ध्यान दो टीएन क्या हो जाएगा, a plus n minus one into d, a कितना दो, n minus one into d, d कितना दो, तो two plus two n minus two, answer आ गया फोर एन प्लस जीरो, हाँ कि ना, या फोर एन। अगर मैं सिंपल लिखूं थ्री सेवन इलेवन, और ये भी कितने टर्म्स तक है, एन टर्म्स, एन पद तक। इसका भी मुझसे पूछा कि आप टीएन निकालिए, तो टीएन निकालूंगा तो क्या आएगा देखना, a plus n minus one into d, d कितना है यहाँ पे चार, तो three plus four n minus four, ये आ गया मेरे पास फोर एन माइनस का वन। ध्यान दो, जब भी हम arithmetic progression में टीएन निकालेंगे, ध्यान से समझना, जब भी हम arithmetic progression में टीएन निकालते हैं तो वो हमारा हमेशा ए एन प्लस बी की फॉर्म में निकलता है। कान खोल के दोबारा सुन लीजिए, जब भी हम arithmetic progression में nth term निकालेंगे, समांतर श्रेणी में nवां पद निकालेंगे, तो जो उसकी फॉर्म होगी वो होगी a n plus b, where n क्या है, पदों की संख्या, a और b क्या है, कांस्टेंट। ध्यान देना, a n plus b, यहाँ पे a क्या हो गया फोर, b कितना हो गया minus one, a n plus b, a कितना फोर, b कितना जीरो। It means हमने ये चेक कर लिया कि जो समांतर श्रेणी होती है, arithmetic progression होती है, उसका टीएन हमेशा a n plus B की फॉर्म में होता है। यहां तक क्लियर है। अब ध्यान दो, इस वाले जो हमने ये वाला देखा था, इसमें d कितना था टू, ये वाला जब हमने अभी सोल्व किया तो d कितना था फोर, d क्या कॉमन डिफरेंस सार्वंतर, यहां दो था, यहां फोर था, हाँ कि ना। इसको चेक करो, ये टू एन आएगा भाई, टू एन प्लस जीरो, ठीक है, two n plus two minus two, तो टू एन ही तो आएगा। तो ध्यान दो, जो भी हमारा कॉमन डिफरेंस आ रहा है वो n का कोफिशिएंट है, इधर भी और इधर भी, दोनों तरफ। इसका मतलब अगर मैं यहां पे बोलूं तो जो मेरा arithmetic progression बनेगा उसका टीएन हमेशा आएगा a n plus B की फॉर्म में, जहां पे d क्या हो जाएगा, n का कोफिशिएंट, मतलब क्या a। ये चीज क्लियर होगी। तो हम डालेंगे आज हेडिंग स्पेशल पॉइंट, और पहला पॉइंट क्या लिखेंगे, पहला पॉइंट हम लिखेंगे स्पेशल पॉइंट डाल के, इन arithmetic progression, समांतर श्रेणी में T N is always in the form of A N plus B। ठीक है, अब आपको सिंपल इतना सा याद रखना है कि जो arithmetic progression का टी एन होता है, nth term होता है, वो हमेशा a n plus b की फॉर्म में आता है, जहां पे अगर कॉमन डिफरेंस की बात की जाए तो वो होता है कोफिशिएंट ऑफ n, जो कि a के बराबर है। हाँ कि ना, ये चीज क्लियर? तो हिंदी वाले लिख लीजिए, समांतर श्रेणी में nवा पद सदैव a n plus b के रूप में होता है, जहां पर सार्व अंतर n का गुणांक a होता है। ये चीज क्लियर? चलिए सिमिलर वे में दूसरा पॉइंट हम क्या लिखेंगे, स्पेशल पॉइंट, समांतर श्रेणी का जो एस एन होता है। अब एस एन के लिए हम एक एग्जांपल ले लेते हैं। मान लो मेरे पास है वन फोर सेवन, ठीक है, टेन एंड सो ऑन, और कितने पद है, एन पद है या एन टर्म्स है, और मुझसे पूछा है कि इसका एस एन निकालो। तो एस एन का फॉर्मूला क्या है, n by two two a plus n minus one into d, रख दो value n by two two a two into one two plus n minus one d कितना थ्री, सोल्व करो n by two two plus three n minus three कितना आ गया n by two, यहां से सोल्व करेंगे तो क्या आएगा थ्री एन माइनस वन। अरे हाँ कि ना, देखो इसको यहां से मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये आ जाएगा basically three n square minus का n by two. इसको मैं क्या लिख सकता हूं, three n square by two, या ऐसा भी लिख सकता हूं three by two n square minus one by two n. यहां तक क्लियर? तो ध्यान दो, जब भी आप arithmetic progression समांतर श्रेणी का एस एन निकालेंगे, अभी हमने इससे पहले किसकी बात की थी, टी एन की, वो था हमारा हमेशा a n plus b की फॉर्म में, जहां पे जो कॉमन डिफरेंस होता है वो होता है n का कोएफिशिएंट, n का गुणांक a। Clear है? अब जो हम देख रहे हैं वो एस एन के लिए देख रहे हैं, तो एस एन में जो आता है वो आता है हमेशा a n square plus b n की फॉर्म में, जहां पे d क्या होता है, एन स्क्वायर के कोएफिशिएंट का ट्वाइस, मतलब ट्वाइस ऑफ ए। ध्यान दो, हमारा जो एन स्क्वायर का गुणांक यहाँ पे कितना आया थ्री बाई टू। ध्यान दो इसका d कितना है यहाँ पे तीन ही तो है इसका कॉमन डिफरेंस। तो अगर इसका दुगना कर दूं, थ्री बाई टू का ट्वाइस कर दूं, two into three by two, तभी तो तीन आएगा। तो ये होता है समांतर श्रेणी के n पदों का योग, summation of n terms for A P किस फॉर्म में होता है, a n square plus b n, और उसमें जो हमें निकालना है कॉमन डिफरेंस सार्वंतर, वो होता है एन स्क्वायर के कोफिशिएंट का दुगना मतलब ट्वाइस ऑफ ए। यहां तक क्लियर है? चलिए, अगर आपके बोर्ड की बात करूं तो बोर्ड में कहीं भी ये चीज काम नहीं आने वाली, लेकिन आप अगर किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, फॉर एग्जांपल N T S E की कर रहे हैं, JEE फाउंडेशन की कर रहे हैं, तो आपको इससे बेस्ड कई सारे क्वेश्चन मिलने वाले हैं। ठीक है, तो हमने देखा टी एन होता है इस फॉर्म में। अब डायरेक्ट लिख देता हूं, एस एन किस फॉर्म में होता है? एस एन की फॉर्म होती है a n square plus b n. A और बी क्या है? कोफिशिएंट, एन क्या है? पदों की संख्या। अब यहां पे डी क्या हो जाएगा? Twice of a. Clear है? तो हमने अभी तक दो चीज देखी एग्जांपल्स के, एग्जांपल से मैंने आपको कोरिलेट की चीजें कि जो arithmetic progression होती है, समांतर श्रेणी होती है, उसमें हम जो टी एन निकालते हैं वो हमारा हमेशा ए एन प्लस बी की फॉर्म में होता है, जहां पे कॉमन डिफरेंस होता है एन का कोफिशिएंट या ए। क्लियर? सेकंड जो हमने पॉइंट पढ़ा वो देखा कि समांतर श्रेणी के जो एस एन निकालते हैं, एन पदों का योग निकालते हैं, वो हमेशा इस फॉर्म में होता है जहां पे डी क्या होता है? एन स्क्वायर के कोफिशिएंट का दुगुना मतलब ट्वाइस ऑफ ए। यहां तक क्लियर है? स्क्रीनशॉट ले लीजिए, आगे बढ़ते हैं। चलिए नेक्स्ट थर्ड टर्म क्या हो जाएगी? थर्ड टर्म ये, यहां तक समझ में आया? अब देखो, हमने जब एस एन निकाला था तो मैंने एस एन के लिए आपको क्या बताया था? एस एन बेसिकली क्या होता है? T one plus T two plus T three plus T four and so on, क्या टी एन। हाँ कि ना? ध्यान दो, यहां से लेके यहां तक की, मतलब टी एन से जस्ट पहले वाली टर्म क्या हुई होगी? T of n minus one. अरे यही तो हुई होगी टी एन से जस्ट पहले वाली टर्म। ठीक है, तो टी वन से लेके टी एन माइनस तक के पदों को योग को मैं क्या लिख सकता हूं? S of n minus one. अरे मान लीजिए मेरे को T one plus T two plus T three करना है, तो इसको मैं क्या लिख सकता हूं? S three. S three का मतलब क्या? समांतर श्रेणी के प्रथम तीन पदों का योग। एस एन का मतलब क्या होता है? समांतर श्रेणी के प्रथम एन पदों का योग, फर्स्ट एन टर्म्स का समीशन, फर्स्ट थ्री टर्म्स का समीशन। मान लो मैंने लिख दिया एस सेवन, मतलब क्या है? T one plus T two plus T three plus T four plus T five plus T six plus कहां तक? टी सेवन तक। यही तो होता है मतलब। तो ध्यान दो, अगर मैं टी एन से जस्ट पहले तक का समीशन पूछूं आपसे तो वो कितना हो जाएगा? इसको मैं लिख सकता हूं S of n minus one, n minus one पदों का समीशन। एस एन का मतलब क्या होता है? फर्स्ट एन टर्म्स का summation. S of n minus one का मतलब हो गया first n minus one terms का समीशन। ये चीज क्लियर हो रही है? तो बस सिंपल है। तो यहां से मैं क्या लिख सकता हूं? एस एन को S of n minus one plus T N. ये चीज क्लियर है सबको? देख लो एक बार, अगर नहीं है तो फिर भी आप दो तीन बार मेरे को कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं आपको बता दूंगा, कोई दिक्कत नहीं है। चलो तो यहां से क्या आ गया, T N S N minus S N minus one. ये चीज क्लियर है। फाइव स्टार फॉर्मूला है, फाइव स्टार तरीका है। अगर हमें एस एन पता है तो हम टी एन निकाल सकते हैं किसी भी प्रोग्रेशन। अभी तक हमने जो दो ये पॉइंट देखे थे वो arithmetic progression के लिए एग्जिस्ट करते हैं, लेकिन ये जो फॉर्मूला निकल के आता है, चाहे आप arithmetic progression की बात करें, चाहे ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन की बात करें, चाहे हार्मोनिक प्रोग्रेशन की बात करें, या आप इलेवन ट्वेल्थ में आगे जाके पढ़ेंगे तो वो सबके लिए वैलिड होता है। अरे भाई सबके लिए वैलिड क्यों होता है? क्योंकि जो ऐसे निकलेगा वो निकलेगा तो ऐसे ही निकलेगा ना। तो हमने क्या निकाला है, बेसिकली जनरलाइज्ड निकाला है। अगर किसी भी प्रोग्रेशन का एस एन पता है हम टी एन निकाल सकते हैं। क्लियर है यहां तक? चलिए तो थर्ड पॉइंट क्या हो जाएगा, जिसको प्रूफ लिखना हो आप ये लिख सकते हैं, ठीक है। तो थर्ड पॉइंट हो गया हमारा, टी एन का फॉर्मूला हो जाएगा S N minus S N minus one. यहां क्या लिखेंगे, applicable for applicable for all types of progression, all types of progression, सभी तरह की श्रेणियों के लिए क्या है, एप्लीकेबल होता है, हम इसको यूज कर सकते हैं। क्लियर है यहां तक? चलिए नेक्स्ट फोर्थ, ध्यान देना, अभी हमने पढ़ा कि जो एस एन है अर्थमेटिक का वो इस फॉर्म में होगा, अगर टी एन है तो वो इस फॉर्म में होगा। तो ध्यान दो, यदि मुझे एस एन दे रखा है, ठीक है, क्या है, यदि arithmetic progression का एस एन दिया हुआ है, आपको क्वेश्चन में एस एन दे दिया, ठीक है, और आपको क्या निकालना है, टी एन निकालना है। यदि एपी का एस एन दिया हुआ है और टी एन निकालना है, तो एक तो तरीका होता है और एक शॉर्ट ट्रिक होती है। तो यहां हम शॉर्ट ट्रिक देख रहे हैं, ठीक है, ये हो गई हमारी शॉर्ट ट्रिक। तो हमें क्या करना है, एन स्क्वायर को रिप्लेस कर देना है टू एन माइनस वन से और एन को रिप्लेस कर देना है वन से, हमारा आंसर आ जाएगा। We replace, हमें क्या करना है, एन स्क्वायर को टू एन माइनस वन से प्रतिस्थापित कर देंगे, एन को वन से प्रतिस्थापित कर देंगे, ठीक है। वो कैसे करेंगे अभी हम क्वेश्चन देखने वाले। तो ये चीज हो गई आपकी। आज का जो लेक्चर हम देख रहे हैं वो हमारा एनटीएसटी बेस्ड या JEE बेस्ड है। तो अगर आप प्रॉपर केवल और केवल बोर्ड की तैयारी करना चाह रहे हैं तो आपके लिए ये लेक्चर कोई भी मायने नहीं रखता। लेकिन मेरी तो यही सलाह है एज अ टीचर कि आप प्रॉपर कंसेप्ट देखने के लिए तो हर वीडियो देखें, क्योंकि आपके लिए कहीं ना कहीं वो महत्वपूर्ण है किसी स्टेज के लिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब इन पे हमें क्वेश्चन देखने हैं आज। पहला क्वेश्चन क्या है देखते हैं आज का।
चलिए पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ गया होगा। समांतर श्रेणी का nवां पद दिया हुआ है हमें क्या, three n plus five. Arithmetic progression का टीएन हमें गिवन है। हमसे क्या पूछ रहा है, n पदों का योग हमसे पूछा है एस एन। ठीक है, सबसे पहले ध्यान दो इस क्वेश्चन को करने का तरीका रामबाण, क्या डायरेक्ट वैल्यू पुट करेंगे आंसर पाएंगे। हमें नहीं पता हमें कितना आता है, हम डायरेक्ट हम अब क्या कर रहे हैं, हम बोर्ड का एग्जाम दे रहे हैं क्या, नहीं दे रहे। हमारे जो इस टाइप के क्वेश्चन आते हैं वो आते हैं या तो JEE में या एनटीएससी में, हाँ कि ना। मतलब जो जिसमें हमें ऑप्शंस होते हैं, ऑब्जेक्टिव टाइप के जो पेपर होते हैं उनमें इस टाइप के क्वेश्चन आते हैं, उनमें आपको ऑप्शन देगा। हम क्या करेंगे, हमारा रामबाण अपनाएंगे, तीस सेकंड के अंदर, एक मिनट के अंदर हम वैल्यू निकाल लेंगे। जो बच्चा मेथड करेगा वो पांच पांच मिनट लगा देगा। तो आपने अगर रवि सर से पढ़ा हुआ है तो आप इजीली कर पाएंगे। देखो पहला ऑप्शन क्या है given, three n square plus thirteen n by two. Second option क्या है, three n square minus thirteen n by two. Third option है हम निकाल नहीं सकते। फोर्थ ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। उन दो ऑप्शन को तो मारो गोली। देखो हमें दिया हुआ है टीएन, मतलब समांतर श्रेणी का nth term निकालने का फॉर्मूला, nth term निकालने का हमें जो फॉर्मूला है वो दिया हुआ है क्वेश्चन में थ्री एन प्लस फाइव, या यूं कहें कि वो जो arithmetic progression है उसका टीएन आया है थ्री एन प्लस फाइव। हमें निकालना है उस टर्म, उस arithmetic progression का एसएन। अभी हमने जो स्पेशल पॉइंट देखे थे उनमें हमने भी देखा था कि जो समांतर श्रेणी होती है उसका जो टीएन आता है वो किस फॉर्म में आता है, ए एन प्लस बी की फॉर्म में, तो वही तो है। क्लियर? चलिए सबसे पहला नंबर मेथड हम लगाएंगे short trick, method number one short trick. ध्यान दो, एसएन निकालना है। अगर मेरे को T one and T two पता है और एस टू निकालना हो तो मैं क्या करूंगा, T one plus T two ही तो करूंगा, हाँ कि ना। देखो n की वैल्यू वन कर दो, n की वैल्यू वन पुट करी तो क्या आया T one, T one कितना आएगा three into one plus five मतलब एट। ध्यान दो कोई arithmetic progression है T one T two T three ऐसे चलती जा रही है। मेरे को मान लो एस वन निकालना है तो एस वन का मतलब क्या, टी वन ही तो हुआ, अरे हाँ कि ना। तो देखो एस वन, एस वन कितना हो जाएगा आठ, क्योंकि टी वन आठ है तो एस वन भी आठ। देख लो n बराबर वन से जहां पे आठ मिल जाए वही आपका क्या हो जाएगा आंसर। रखो थ्री इंटू वन का square three plus thirteen by two, sixteen by two मतलब एट। यहां रखो three minus thirteen by two minus ten by two मतलब माइनस का फाइव, ये नहीं हो सकता, आंसर क्या हो जाएगा फर्स्ट, खत्म आंसर। तो ये आपका आंसर हो गया। हो सकता है कि ये और ये मैच कर जाते, n बराबर वन से यहाँ पे भी आठ हो जाता, यहाँ पे भी आठ हो जाता, तो मैं क्या करता, N की वैल्यू टू पुट करता, मतलब मेरे को निकालना क्या था, एस टू। एस टू निकालना है तो मेरे को टी वन भी पता होना चाहिए, टी टू भी पता होना चाहिए। तो टी वन तो निकाल लिया मैं, टी टू भी निकाल लेता। कैसे, three into two plus five eleven, तो एस टू कितना आ जाता, T one plus T two eight plus eleven बराबर नाइनटीन। अब n की वैल्यू टू रखने से जहां पे नाइनटीन आ जाता वो मेरा क्या हो जाता, आंसर। यहां तक क्लियर है। तो ये तो हमारा शॉर्ट ट्रिक हो गया वैल्यू पुट करके रखने का तरीका, और यही सबसे बेस्ट तरीका है अगर आपके वेरिएबल की फॉर्म में ऑप्शन हो तो, चाहे आप JEE का पेपर दे रहे हो, चाहे किसी भी एग्जाम का पेपर दे रहे हो जिसमें ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन हो। ठीक है, ये चीज क्लियर है। चलिए, तो हमने मेथड, ये जो शॉर्ट ट्रिक थी वो देखी, अब हमें मेथड देखना है। ध्यान दो, मुझे क्या निकालना है, एस एन निकालना है। टी एन पता है, इससे मैं टी वन निकाल सकता हूं, three into one plus five कितना, एट। टी टू निकालूंगा तो क्या हो जाएगा, three into two plus five मतलब इलेवन। अब वो क्या बोला है कि समांतर श्रेणी है और उसका टी एन इस फॉर्म में है, मतलब वो दिया हुआ है कि ये क्या है, समांतर श्रेणी। अब arithmetic progression दिया हुआ है तो मैं निकाल सकता हूं डायरेक्ट d किससे, T two minus T one से, eleven minus eight means three. ये चीज क्लियर है। और ध्यान दो, हमने पढ़ा था कि यदि समांतर श्रेणी का T N A N plus B की फॉर्म में होता है तो d उसका क्या होता है, a का कोएफिशिएंट। तो देखो a मतलब n का कोएफिशिएंट या a, तो तीन ही तो आया, हाँ कि ना। ये यहाँ पे सब वेरीफाइड हो रही है हमारी चीजें। चलिए अब मेरे को क्या निकालना है, एस एन निकालना है। N by two two A plus n minus one into d, n by two two A, two into eight कितना, sixteen plus n minus one into three. Solve करना है, n by two sixteen plus three n minus का थ्री, यहां से क्या आएगा, तेरह प्लस थ्री एन मतलब three n square plus thirteen n by two. पहला ऑप्शन ही तो आ रहा था, और जब हमने पुट की थी वैल्यूज तो उससे भी क्या आ रहा था, पहला ऑप्शन, मतलब सही है। तो आप या तो मेथड से करें या इससे पहले जो हमने शॉर्ट ट्रिक करी उससे करें, किससे फायदा है आप समझदार हैं, आप अपना चयन कर ले कि हमें किस मेथड पे जाना है, क्योंकि आपके बोर्ड में बिल्कुल भी नहीं आने वाला इस टाइप का क्वेश्चन। क्लियर है यहां तक, बढ़े आगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है, पढ़ो एक बार क्या कहना चाह रहा है क्वेश्चन। चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहे हैं हमको कि समांतर श्रेणी के n पदों का योग, समांतर श्रेणी के n पदों का योग कितना दिया हुआ है हमें, two n square plus five n.
हमसे क्या पूछ रहा है, एनवा पद पूछ रहा है, और हमें ऑप्शन कितने दे रखे हैं उसने, four n minus three, three n minus four, four n plus three, three n plus four, यही ऑप्शन है। ध्यान दो, अब मैंने बोला था कि अभी हमने जो स्पेशल पॉइंट पढ़े थे कि यदि समांतर श्रेणी का एस एन पता है, टी एन निकालना है, क्या करेंगे, एन स्क्वायर की जगह रख देंगे टू एन माइनस वन और एन की जगह रख देंगे वन, रख दो। शॉर्ट ट्रिक, सबसे पहले short trick, two n square की जगह two n minus one plus five into one, n की जगह वन रखना था, रख दिया। क्या बना, four n minus two plus five, four n plus का थ्री। कौन सा option, option number third. Clear है। चलिए अब हम देखते हैं इसका मेथड, मेथड भी तो पता होना चाहिए। चलिए अगर एस एन पता है तो अगर मैं पुट करूं एस वन, एन की वैल्यू वन पुट करूं तो क्या आएगा, टू इंटू वन का स्क्वायर मतलब टू प्लस फाइव मतलब सेवन। ध्यान दो एस वन का मतलब क्या होता है, एक पद का योग। एक पद का योग हो सकता है क्या? योग कब होगा, जब दो या दो से अधिक चीजें होंगी मेरे पास। अरे हाँ कि ना, तो एक पद का योग मतलब एस वन का मतलब बेसिकली क्या है, टी वन से। क्लियर है, मतलब एस वन बोलू टी वन बोलू बात एक ही है। तो जो एस वन आया ये बेसिकली क्या है, टी वन। ये चीज क्लियर हुई बच्चों, ध्यान दो। अगर मैं पुट करूं टू तो एस टू क्या हो जाएगा, टू इंटू टू का whole square plus five into two, four, four two the eight, eight plus ten eighteen. ठीक है, अब एस टू का मतलब क्या है, T one plus T two, तो T one plus T two आया बेसिकली मेरे पास एटीन। टी वन निकाल चुका हूं मैं सेवन, तो सेवन प्लस टी टू बराबर एटीन, तो यहां से आ गया टी टू बराबर इलेवन। यहां तक क्लियर है, टी वन बराबर सेवन आ गया और टी टू बराबर इलेवन आ गया। अब तो मुझसे जो पूछे मैं निकाल सकता हूं, क्यों? क्योंकि मुझे दिया हुआ था ये क्या है, समांतर श्रेणी। समांतर श्रेणी है तो d आ जाएगा T two minus T one कितना, eleven minus seven, it means four. हमसे टी एन पूछा है, बिल्कुल निकाल देंगे, a plus n minus one into d, a कितना सात plus n minus one into four, seven plus four n minus four, तो four n plus three, option number third. Clear है यहां तक? और यही हमसे पूछा था, लेकिन ये इतना बड़ा प्रोसेस करने की क्या जरूरत थी, हम इसको शॉर्ट ट्रिक से हमारे तीस सेकंड में हम आंसर निकाल लेते। तो आप देखिए हमें किससे बेहतर लग रहा है, किससे समझ आ रहा है, आपको जो अच्छा लगे आप अपनाइए। लेकिन हमें इंपॉर्टेंट ये कि हमें वीडियोस को लगातार देखना है, पूरा देखना है आगे तक, क्योंकि आगे अच्छे अच्छे क्वेश्चन है। नेक्स्ट जो हम फोर्थ क्वेश्चन करेंगे वो एक नया कंसेप्ट है, वहां तक भी जरूर देखिए। चलिए थर्ड क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। आपकी स्क्रीन पे क्वेश्चन है, देखिए।
पढ़ो क्वेश्चन एक बार। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है, दी गई समांतर श्रेणी, समांतर श्रेणी क्या है, माइनस छब्बीस, माइनस चौबीस, माइनस बाईस एंड सो ऑन, यही है। और हमें बोल रहा है कि इसमें कितने पद हैं, छत्तीस पद। छत्तीस पद का मतलब छत्तीस टर्म्स, क्लियर है। अब हमसे बेसिकली वो क्या पूछ रहा है कि इस दी गई समांतर श्रेणी के पदों का योग बताओ। अब पद कितने हैं उसमें, छत्तीस टर्म्स, बस इतना सा इंपॉर्टेंट है। और हमने जब समांतर श्रेणी पढ़ी थी तो मैंने आपको बताया था कि समांतर श्रेणी में कॉमन डिफरेंस सार्वंतर शून्य हो सकता है, पॉजिटिव हो सकता है और नेगेटिव हो सकता है, मतलब कुछ भी हो सकता है। यहां तक क्लियर था। चलिए अब देखो इस क्वेश्चन की बात करूं तो ए कितना है यहाँ पे, माइनस का छब्बीस, डी निकालता हूं कितना हो जाएगा, माइनस का चौबीस माइनस ऑफ माइनस छब्बीस। अरे ऐसे निकालते हैं, T two minus T one कर दूं या T three minus T two कर दूं। अब मुझे पता है कि arithmetic progression है तो चेक करने की तो जरूरत है नहीं कि T two minus T one, T three minus T two और T four minus T three सब आपस में बराबर आ रहे हैं या नहीं आ रहे। अरे भाई arithmetic progression है तो आएंगे आएंगे। तो हमको d निकालना था तो मैंने T two minus T one किया तो minus twenty four minus of minus twenty six, तो basically minus twenty four plus twenty six, इसका मतलब d कितना आ गया दो। हमसे पूछा है योग, n कितना है यहाँ पे थर्टी सिक्स। अरे सिंपल सा क्वेश्चन है, S thirty six निकाल देंगे। फॉर्मूला क्या होता है, n by two two a plus n minus one into d, तो n by two two a plus n minus one into d. यहां तो कोई दिक्कत नहीं है। चलिए क्वेश्चन सिंपल, अठारह हो गया, यहां से कितना आएगा, बीस दूनी चालीस, छह दूनी बारह, तो मतलब आ गया माइनस का fifty two plus thirty five into two seventy, यहां आ गया अठारह, सेवेंटी माइनस फिफ्टी टू कितना अठारह। अरे फिफ्टी टू प्लस एट हो जाता सिक्सटी और टेन सेवेंटी, तो अठारह आ गया पॉजिटिव का। क्लियर है, मतलब आ गया अठारह का square, it means three sixty four. Check कर लेते हैं कितना होता है, एट एट का सिक्सटी फोर, यहां आ गया सिक्सटीन, यहां आ गया वन, फोर, सोलह और छह बाईस का दो, दो एक तीन, तीन सौ चौबीस। मैं क्या बोल रहा था, यही बोल रहा था शायद, थ्री ट्वेंटी फोर। तो हमारा आंसर आ गया थ्री ट्वेंटी फोर। क्लियर है यहां तक? तो ये हमें क्वेश्चन दिया था कि एक समांतर श्रेणी है, इसके हमें छत्तीस पदों का योग पूछा, हमने ए देखा, डी देखा, ए डी पता है और एन उसने दे ही दिया, तो हम कुछ भी बोले वो निकाल देते। एस थर्टी सिक्स पूछा, हमने निकाल दिया, कितना आया थ्री ट्वेंटी फोर। क्लियर है यहां तक? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए।
N T S E exam point of view भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, नया कंसेप्ट है, ध्यान से समझिए। क्वेश्चन क्या बोल रहा है, दी गई समांतर श्रेणी का कौन सा पद, कौन सा पद दी गई समांतर श्रेणी का प्रथम ऋणात्मक पद और अंतिम धनात्मक पद होगा। Which term will be first negative term and last positive term of following A P। ध्यान दो, एपी क्या दी हुई है उसने, ठीक है, एपी दी है हमें उसने पचास, छियालीस, बयालीस एंड सो ऑन, यही दिए। ध्यान दो, इसमें इस arithmetic progression में जो पहला पद है वो क्या है, पचास, उसके बाद छियालीस, उसके बाद बयालीस। इसका मतलब ये जो समांतर श्रेणी है वो घटती हुई है, डिक्रीजिंग ऑर्डर में है। इसका मतलब घटती जाएगी। कहां से स्टार्ट हो रही है, पचास से, मतलब पॉजिटिव क्वांटिटी है पचास, पचास से चलती गई, धीरे धीरे घटी, पचास, छियालीस, बयालीस, कुछ आएगा कुछ आएगा, फिर एक बार जाके कोई पॉजिटिव टर्म आएगी, उसके बाद नेगेटिव टर्म चालू हो जाएगी। अरे हाँ कि ना, ऐसा होगा क्योंकि घटती हुई है। मैं लिखता टू फोर सिक्स, इसका मतलब क्या इसमें कभी जीरो आएगा क्या? नहीं आएगा, क्योंकि स्टार्टिंग टू से हुई है और आगे की तरफ है, मतलब बढ़ती हुई है। लेकिन ये क्या हो रहा है, बढ़ती हुई मतलब बड़े वैल्यू से स्टार्ट हुई है और घटती हुई है, डिक्रीजिंग ऑर्डर में है। क्लियर है? तो डिक्रीजिंग ऑर्डर में तो हो सकता है कि इसमें जीरो भी आ जाए, और ये तो पक्की बात है कि नेगेटिव में जाएगी जाएगी। ये चीज क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हमसे पूछा है कि ये बताओ कि इसका कौन सा पद ऋणात्मक होगा, कौन सा पद अंतिम धनात्मक होगा। ध्यान दो, यहां से स्टार्ट हुई तो प्रथम धनात्मक पद तो यही हुआ ना इसका। अब अंतिम धनात्मक पद कौन सा होगा, तो ध्यान दो, सबसे पहले हम इसका ए बताएंगे कितना, फिफ्टी, बी बताएंगे forty-six minus fifty, it means minus का फोर। और हमें पता है कि arithmetic progression है तो हमें चेक करने की जरूरत नहीं है, और कर भी लो, इसको इस माइनस करोगे तो माइनस फोर ही आएगा। क्लियर है? अब ध्यान दो, जब भी हमें इस टाइप का कंसेप्ट पूछा जाए तो हमें क्या करना होता है, टीएन को हमेशा कर देना होता है लेस देन जीरो। क्यों कर रहा हूं, ध्यान दो, एनथ टर्म, जो एनथ टर्म आएगी वो जीरो से छोटी हो जाएगी तभी तो ऋणात्मक बचेगी। अरे हाँ कि ना, सोचो, दिमाग लगाओ दोबारा। जो मान लो ये बयालीस है, उसके बाद क्या आएगा सोचो, छियालीस माइनस चार तो बयालीस, बयालीस माइनस चार तो अड़तीस, अड़तीस माइनस चार तो चौतीस, चौतीस माइनस चार तो तीस। एक नया एग्जांपल लेते हैं छोटा सा, eight six four two zero minus two minus four and so on. ध्यान दो, प्रथम पद आठ, दूसरा पद छह, तीसरा पद चार, चौथा पद दो, पांचवा पद जीरो, छठा पद माइनस दो। तो अगर इस क्वेश्चन में पूछे कि प्रथम ऋणात्मक पद कौन सा है तो कौन सा है, छठवा। अंतिम धनात्मक पद कौन सा है, एक दो तीन चार, कौन सा, चौथा। समझ आ रही? क्योंकि जीरो तो कुछ होता ही नहीं है। क्लियर है? चलिए अब ध्यान दो, तो हमें इस टाइप का ही कंसेप्ट इसमें निकालना है। अब हमने कर दिया T N is less than zero, बस कुछ नहीं है, fifty a plus n minus one into d, d कितना निकाल चुके हैं माइनस का फोर, ये क्या होगा लेस देन का जीरो, फिफ्टी माइनस का फोर एन प्लस का फोर लेस देन जीरो, क्या हो जाएगा बेसिकली फिफ्टी या यूं कहूं फिफ्टी फोर हो गया लेस देन फोर एन हो गया, हाँ कि ना, या ऐसा भी कर सकते हैं इसको minus four n less than का माइनस का फोर, या ऐसा करें minus four n less than, ये क्या बन गया फिफ्टी फोर, उधर जाएगा तो माइनस का फिफ्टी फोर, ये हो जाएगा four n is greater than fifty four, तो n की वैल्यू आ गई fifty four by four, four one जा फोर, वन उधर गया फोर, तेरह दशमलव कुछ आएगी, हाँ कि ना, थर्टीन पॉइंट समथिंग आ रही है। अब हमें क्या चाहिए, n की वैल्यू चाहिए बड़ी, किससे, थर्टीन पॉइंट समथिंग से। तो टर्म्स क्या कभी पॉइंटों में हो सकती, नहीं हो सकती। तो हमारा हम क्या निकाल रहे थे, T N less than zero, ये निकाल रहे थे हम प्रथम ऋणात्मक के लिए, प्रथम ऋणात्मक के लिए तो n की वैल्यू होनी चाहिए तेरह दशमलव से ज्यादा, इसका मतलब n बराबर हो जाएगा चौदह, किसके लिए, प्रथम ऋणात्मक पद। ध्यान दो, जब प्रथम ऋणात्मक पद हो गया चौदहवा, तो अंतिम धनात्मक पद क्या हो जाएगा, इससे एक कम, n बराबर तेरह। ये आपका क्वेश्चन है, खत्म हो गया अंतिम धनात्मक पद। अब जिन बच्चों को समझ नहीं आया उनको मैं एक अलग तरीके से समझाता हूं, देसी तरीका। देखो लिख लेते हैं पूरे नंबर, पचास, उसके बाद क्या आता छियालीस, उसके बाद क्या आता बयालीस, उसके बाद क्या आता अड़तीस, उसके बाद क्या आता चौंतीस, उसके बाद क्या आता तीस, उसके बाद आता छब्बीस, उसके बाद आता बाईस, उसके बाद आता अठारह, चौदह, दस, छह, दो, माइनस दो, यही तो आता। देखो ये क्या है, T one, T two, T three, T four, T five, T six, T seven, T eight, T nine, T दस, टी ग्यारह, टी बारह, टी तेरह, टी चौदह। एन बराबर चौदह, एन बराबर चौदह क्या, प्रथम ऋणात्मक पद, तो एन बराबर चौदह आ गया। देखो टी फोर्टीन पे ही तो मेरे को फर्स्ट नेगेटिव टर्म मिल रही है, हाँ कि ना, टी थर्टीन पे मेरे को अंतिम धनात्मक टर्म मिल रही है। क्लियर है? तो ये हो गया मेरा कंसेप्ट। जब भी मुझसे पूछे कि प्रथम ऋणात्मक पद कौन सा होगा, फर्स्ट नेगेटिव टर्म कौन सी होगी, तो मुझे कुछ नहीं करना, टी एन को लेस देन जीरो कर देना है, सोल्व करना है, आंसर आ जाएगा। अब बच्चे पूछेंगे मेरे से कि सर ये चीज कैसे कर दी आपने, बस ये चीज बता दीजिए मेरे को। तो, तो आप इलेवेंथ क्लास में पढ़ेंगे एक चैप्टर है फंक्शन में इनइक्वलिटी, ठीक है। इनइक्वलिटी जिसे हम जिसे हम सोल्व करते हैं वेवी कर्व मेथड से, ठीक है। तो ये उससे सोल्व होती है। मैं दोबारा बताता हूं इनइक्वलिटी कैसे सोल्व होती है। इनइक्वलिटी को जब भी हमें सोल्व करना होता है, माइनस से जब भी हम इनइक्वलिटी को मल्टीप्लाई करेंगे तो इनइक्वलिटी का साइन चेंज हो जाता है। तो मैंने क्या किया, माइनस फोर एन को यही रहने दिया, less than minus fifty four उधर चला गया। अब मैंने क्या किया, माइनस से मल्टीप्लाई कर दिया पूरी इक्वेशन को, तो four n greater than fifty four हो जाएगा, क्योंकि जब भी मैं नेगेटिव से मल्टीप्लाई करता हूं तो वो साइन चेंज हो जाता है। क्लियर है यहां तक? तो ये आप मेरी प्लेलिस्ट इलेवेंथ क्लास की प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं, मैंने आप वहां पे इनइक्वलिटी पढ़ाई हुई है, ठीक है। टेंथ क्लास के बच्चे भी देख सकते हैं अगर किसी को ज्यादा अच्छे से समझ नहीं है। तो ये आपका क्वेश्चन है। आपके जो भी क्वेश्चन आएंगे, मैंने तो एक डेटा लिया है नॉर्मल सा, आपके जो भी क्वेश्चन आते हैं अगर N T S E में, तो वो कुछ ऐसी वैल्यू देगा कि यहाँ पे आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आया, आप इजीली कर पाए। मतलब ये जो इनइक्वलिटी का कंसेप्ट है वो आपके मिक्स नहीं होगा। क्लियर है? तो I hope आपको ये आज का वीडियो पसंद आया होगा। काफी मेहनत की जा रही है आप लोगों के लिए कंटेंट लिखने में, काफी अच्छे क्वेश्चन बनाने में। तो आपसे यही अपेक्षा है कि अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो प्लीज लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को शेयर करना ना भूलें, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक पढ़ते रहिए, देखते रहिए समर्थ क्लासेस और अपना ख्याल रखिए। धन्यवाद।